माइक्रोबायोलॉजी कोर्स क्या है, कैसा कोर्स है, किन स्टूडेंट्स को ये कोर्स करनी चाहिए, जॉब एस्पेक्ट्स क्या है, संभावित सैलरी क्या है इस कोर्स का। दोस्तों, आज हम माइक्रोबायोलॉजी कोर्स के बारे में जानेंगे। माइक्रोबायोलॉजी कोर्स जीव विज्ञान का ही एक शाखा है जिसमें सूक्ष्म जीवों की संरचना, व्यवहार, क्रिया इत्यादि का अध्ययन किया जाता है। सूक्ष्म जीवों का अध्ययन एक महत्वपूर्ण विषय बन जाता है क्योंकि सूक्ष्म जीव संपूर्ण जीव जगत पर ही असर डालता है। जैसे कि सूक्ष्म जीवों के कारण से बहुत सारे रोग होते हैं मानवों में, जीव जंतुओं में। इसलिए उन सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ताकि उन रोग जनित सूक्ष्म जीवों से कैसे रोग होता है ये जाना जाए और उन रोगों का उपचार निकाला जाए। सूक्ष्म जीवों का उपयोग फूड इंडस्ट्री में भी होता है, जैसे कि आप पहले से ही जानते हैं, दही के बनने में, शराब के बनने में, अचार के बनने में सूक्ष्म जीव ही मुख्य सहायक के रूप में काम आता है। फूड इंडस्ट्री को और भी बेहतर बनाने के लिए फूड इंडस्ट्री में उपयोग किए जाने वाले सूक्ष्म जीवों का अध्ययन अति आवश्यक हो जाता है। कुछ सूक्ष्म जीव हवा में नाइट्रोजन को सोख लेता है, जिसके कारण से मिट्टी का उर्वरा शक्ति में वृद्धि होता है। यानी सूक्ष्मजीव एग्रीकल्चर में भी सहायक है, अतः यहाँ भी सूक्ष्मजीवों का अध्ययन अति आवश्यक हो जाता है। सूक्ष्मजीवों का उपयोग मेडिसिन बनाने में भी होता है। कोई भी स्टूडेंट माइक्रोबायोलॉजी को एज ए करियर लेना चाहता है वो ले सकता है, क्योंकि माइक्रोबायोलॉजी एक अच्छा सब्जेक्ट है और माइक्रोबायोलॉजिस्ट का डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। परंतु संबंधित विषय में अधिक रुचि होने से छात्र आसानी से अपना कोर्स कंप्लीट कर सकेगा और छात्र में विषय से संबंधित क्रिएटिविटी भी बढ़ेगी, जिससे छात्र को अच्छी सैलरी पैकेज मिल सकती है। माइक्रोबायोलॉजिस्ट की सैलरी की अगर बात की जाए तो ये आपके योग्यता पर निर्भर करती है कि आप ग्रेजुएट हो, मास्टर हो या डॉक्टरेट हो, और ये कंपनी टू कंपनी वेरी भी करेगी। फिर भी इंडिया में एक एवरेज बेस्ट सैलरी की अगर बात की जाए तो ये लगभग सत्रह हज़ार के आसपास है। हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।